पहुंचा दूँगा। इससे मेरी और आपकी दोनों की इच्छा पूरी हो जाएगी। ठीक है भाई।
और भोला दीपचंद का कावड़ अपने कंधों पर उठा लेता है और दीपचंद को भी सहारा देता है। दोनों साथ साथ चलने लगते हैं। कैलाश पर्वत पर बैठी माता पार्वती ये देखकर मन ही मन मंद मंद मुस्कुरा रही थी। धन्य है आप भोलेनाथ, आपकी लीला अद्भुत है। भक्त की सेवा करने खुद पृथ्वी लोक पहुँच गए। उधर भोला दीपचंद का कावड़ उठाकर और दीपचंद को सहारा देकर चल रहा था। दो दिन के सफ़र के बाद दोनों बाबा धाम पहुँचे
भाई, ये लो आपका कावड़। आप मंदिर में जाकर बाबा भोलेनाथ को जल चढ़ा दो। मैं यहीं आपका इंतज़ार करूँगा। बोला, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। तुमने मुझ पर बहुत बड़ा उपकार किया है। तुम यहीं रुको, मैं जल चढ़ाकर आता हूँ।
और दीपचंद मंदिर के अंदर चला जाता है। वो भगवान भोलेनाथ को जल चढ़ाता है और माफ़ी माँगता है।
हे भगवान भोलेनाथ, मुझे क्षमा कर देना प्रभु, मैं आपका कांवड़ खुद नहीं उठा पाया।
दीपचंद बार बार भगवान भोलेनाथ से क्षमा माँगता है और मंदिर से बाहर आ जाता है। मंदिर से बाहर आकर दीपचंद ने देखा कि भोला वहीं खड़ा था, लेकिन उसका सिर पानी से भीगा हुआ था और पानी गिरने के कारण उसके कपड़े गीले हो गए थे।
अरे भोला, तुम्हारे सिर पर पानी कहाँ से आया और तुम गीले कैसे हो गए? अभी तो बारिश भी नहीं हो रही है। दीपचंद अभी अभी तो तुम मेरा जलाभिषेक करके आए हो तो मुझे गीला तो होना ही था। लेकिन मैं तो भगवान भोलेनाथ को जल
इतना कहकर दीपचंद रुक गया और भोला के सामने हाथ जोड़कर खड़ा हो गया।
मैं समझ गया प्रभु, दर्शन दीजिए प्रभु।
और बाबा भोलेनाथ अपने असली रूप में आकर दीपचंद को दर्शन देते हैं।
दीपचंद, तुम्हारी भक्ति ने मुझे तुम्हारा कावड़ उठाने पर मजबूर कर दिया। तुम धन्य हो और धन्य है तुम्हारी भक्ति। मेरा आशीर्वाद सदा तुम्हारे साथ है।
इतना कहकर बाबा भोलेनाथ अंतर्धान हो जाते हैं।
आज मेरा जीवन सफल हो गया प्रभु।
मंदिर के पास ही दीपचंद को एक डॉक्टर का क्लिनिक दिखाई पड़ता है, जहाँ मंदिर में आने वाले भक्तों का मुफ़्त इलाज हो रहा था। दीपचंद वहाँ से दवाई लेकर घर आ जाता है और अपनी पत्नी सविता को सारी बात बताता है। भगवान भोलेनाथ ने खुद आपकी मदद की है। अब देखना, हमारी गरीबी के दिन दूर हो जाएँगे।
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।
गरीब की महाशिवरात्रि। सोमनाथ और उसकी पत्नी उमा भगवान शिव के परम भक्त थे। सोमनाथ की कई पुश्तें पंडिताई का काम करती आ रही थी, जिसे आगे बढ़ाते हुए सोमनाथ भी घर घर जाकर पूजा पाठ के काम करवाता था। उमा को भी गाँव में सभी लोग पंडिताइन कहकर बुलाते थे और कोई भी अच्छा काम करने से पहले उसकी सलाह ज़रूर लेते थे। अरे पंडिताइन, घर में हो कि नहीं? हाँ हाँ मैं कहाँ जाऊँगी? आओ, अंदर आ जाओ। अच्छा तो पूजा में लगी हो। अरे बस करो, भोलेनाथ को घर बुलाकर ही रहोगी क्या? अरे कमला, ऐसे भाग्य हो जाएँ तो जीवन सफल हो जाए। वो आज सोमवार है ना तो मेरा और पंडित जी का व्रत है। ये लो भोले बाबा का प्रसाद। अच्छा अच्छा लाओ। अच्छा पंडिताइन, वो मुझे ना मुन्ना का मुंडन करवाना है। जरा एक अच्छा सा दिन देखकर तो बताओ। हाँ हाँ अभी लो, बस दो मिनट रुको। हम्म परसों का दिन सही रहेगा। अरे, इतनी जल्दी? नहीं नहीं, इसके बाद का कोई दिन देखो, मुझे दावत करनी है, इतनी जल्दी कैसे हो पाएगा सब? आ, इसके बाद तो अगले महीने की ही तिथि ठीक रहेगी। ओहो, ना ना, अगले महीने तो देर हो जाएगी। कमला, तुम परेशान क्यों होती हो? मुन्ना का मुंडन परसों ही करवा लो, सारी तैयारियों में मैं तुम्हारी मदद कर दूँगी। सच? पंडिताइन, तुमने तो सारी परेशानी ही हल कर दी, और वैसे भी तुम रहोगी तो सारे काम बिल्कुल सही तरीके से हो जाएँगे। और पंडित जी को भी बोल देना, मुंडन के बाद हवन उन्होंने ही करवाना है। ठीक है, मैं बोल दूँगी। अच्छा एक बात बताओ पंडिताइन, वो वैद्य जी के बारे में बताया था तुम्हें, गई थी वहाँ? हाँ गई तो थी, इलाज भी चलाया लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। अच्छा तो, तो, तो तुम तुम चिंता मत करो। वैसे पंडिताइन, मैं क्या कह रही थी, तुम क्यों परेशान होगी? छोटी सी तो दावत है, मैं मैं निपटा लूँगी सारे काम। और मुझे ना अब भी याद आया, वो मेरे जेठ जी, वो मेरे जेठ जी है ना, वो कह रहे थे कि इस बार हवन वही करेंगे, तो पंडित जी को भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा तो तो मैं अब चलती हूँ। इतना कहकर कमला वहाँ से चली जाती है। वो भले ही कुछ साफ़ साफ़ ना कह पाई हो, लेकिन उमा सब समझ गई थी। फिर उसी शाम सुनते हो जी, आज कमला आई थी, अपने मुन्ने का मुंडन करवा रही है।
अच्छा तो फिर कब जाना है?
नहीं, हमें नहीं जाना, पहले बुला रही थी फिर पलट गई।
अरे लेकिन क्यों?
पूछने लगी कि वैद्य जी के यहाँ से फ़ायदा हुआ या नहीं।
अच्छा तो जब उसने सुना कि हमें बच्चा नहीं हो रहा तो हमें अपने घर बुलाया ही नहीं।
उसकी गलती नहीं है जी, उसका मुन्ना पैदा होते ही बीमार पड़ गया था, बड़ी मुश्किल से ठीक हुआ। ऐसे में उसके मुंडन के वक्त हमें बुलाने में तो संकोच करेगी ही ना।
नहीं उमा, ये सब अंधविश्वास है। हमारी कोई औलाद नहीं है तो क्या हम सबके लिए अपशगुन हो गए हैं?
ये तो मुझे नहीं पता जी, लेकिन इतना ज़रूर जानती हूँ कि ज़रूर कोई ना कोई बड़ा पाप हुआ है मुझसे, जो शादी के दस सालों के बाद भी मुझ अभागन की गोद सुनी है। उमा की आँखों में आँसू थे और जब ये आँसू उसके बस से बाहर हो गए तो वो मुँह छिपाकर अंदर कमरे में चली गई। सोमनाथ के लिए भी ये तकलीफ़ काफ़ी बड़ी थी। एक तो संतानहीन होने का दुख और ऊपर से गाँव वाले भी अब सोमनाथ और उमा से किनारा करने लगे थे। लोगों ने धीरे धीरे सोमनाथ को पूजा पाठ के लिए बुलाना कम कर दिया, जिसकी वजह से सोमनाथ के लिए घर का खर्चा चलाना भी मुश्किल हो रहा था।
अरे राम किशोर जी, मैंने सुना बड़े बेटे का जनेऊ संस्कार करवा रहे हो, मुझे याद नहीं किया आपने। आ, आ, वो पंडित जी, दरअसल वो हरि प्रकाश जी से बात हो गई तो वही करवा रहे हैं। लेकिन राम किशोर जी, अब तक तो आपके घर के सारे काम मैं ही करवाता आया हूँ, फिर अब क्या हुआ? आ, आ, देखो पंडित जी, पूरा गाँव भले ही लाख लपेट करे, लेकिन मैं आपसे झूठ नहीं बोलूँगा।